नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों आपको बता दूं कि अभी भी पेंशन भोगियों को उम्मीद लग रहा है कि 18 महीने का Arrear का भुगतान उनको किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे पेंशन भोगी मिलते हैं तो उनको लगता है कि 18 महीने का डीए का Arrear उनको मिल जाएगा। उसी उम्मीद में वो हैं कि 18 महीने का Arrear उनको उनके खाते में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, एक नेगोशिएबल अमाउंट उनको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ऐसा वे सोच रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं पूरी जानकारी आपको बताऊंगा कि 18 महीने का डीए का Arrear मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखिए। इसके साथ ही साथ एक लास्ट में एक और खुशखबरी देने वाला हूं, तो आप वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन जरूर बढ़ाइए ताकि हम आपके लिए इसी तरह की जानकारी वाले वीडियो लाते रहें। तो दोस्तों आपको बता दूं कि 18 महीने के डीए Arrear को लेकर पेंशन भोगी संघों के द्वारा बड़ी मांग की गई थी कि 18 महीने का DA Arrear at least pension भोगियों को प्रोवाइड कर दिया जाए। जी हाँ दोस्तों, पेंशन भोगियों को ना तो इंक्रीमेंट लगता है ना ही उनकी जो पेंशन है वो बढ़ती है, जैसे कि केंद्रीय कर्मचारियों की हर साल बढ़ती है, उस प्रकार से पेंशन भोगियों की पेंशन नहीं बढ़ती है, मात्र डीए ही उनका एक सहारा होता है। ऐसे में पेंशन भोगियों को उम्मीद थी, पेंशन भोगी संगठनों को उम्मीद है कि एटलीस्ट पेंशन भोगियों को 18 महीने का डीए Arrear प्रोवाइड किया जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कि पेंशन भोगी संघों के द्वारा लगातार कोशिश करने के बाद भी आपको 18 महीने का डीए का Arrear नहीं भुगतान किया जाएगा, क्योंकि दोस्तों लेटेस्ट में पेंशन भोगी संघों की जो है बैठक माननीय मंत्री जितेंद्र सिंह के साथ हुई थी। तो ऐसे में दोस्तों माननीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा है कि 18 महीने का डीए का Arrear का यूज जो है कोविड-19 में कर लिया गया है, ऐसे में ये सरकार भुगतान नहीं करेगी। जो सारा का सारा पैसा पेंशन भोगियों का रोका गया था उसका यूज जो है कोविड-19 में कर लिया गया है, तो 18 महीने डीए Arrear देने का कोई भी सवाल नहीं उठता है। तो दोस्तों 18 महीने के डीए Arrear को लेकर अगर आप अभी भी आश्वस्त हैं कि मिलेगा वो, तो आप भूल जाइए कि आपको मिलने वाला है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। अब 18 महीने का डीए का Arrear मुद्दा जो है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है, अब वो मिलना इम्पॉसिबल है। वहीं दोस्तों दूसरी बड़ी जो खुशखबरी मैं आपको देने वाला था वो है कि 65 साल से 5%, 10% और 15% की जो पेंशन बढ़ोतरी होने वाली है वो होती रहेगी। जी हाँ दोस्तों, 18 महीने के डीए Arrear पे जहाँ पे आपको खुशखबरी नहीं मिली है, वहीं पे 65 साल पे 5%, 10% और 15% की पेंशन बढ़ोतरी का जो मुद्दा है वो मान लिया गया है। और ऐसे में आपको ये अच्छी खबर निकल कर आएगी कि उसमें बढ़ोतरी आपकी पेंशन में होगी। और वहीं पे फिक्स मेडिकल अलाउंस में भी बढ़ोतरी होगी। 1000 रुपये अभी फिक्स मेडिकल अलाउंस है तो वो 3000 रुपये उसको बढ़ाया जाएगा। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है, तो इस वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन ज़रूर बढ़ाइए।